Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी worksheet number two, science subject की है, 9th class के बच्चों के लिए है और सात तारीख की है, ठीक है। इंग्लिश मीडियम में है ये। यहाँ पे आप अपना नेम लिखोगे, यहाँ पे क्लास टीचर का। जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा बेटा वो क्या है, सेल, ठीक है। तो सेल क्या होते हैं इसके बारे में हम जानेंगे। फिफ्थ चैप्टर आपका ये है, उसका आपकी बुक का एनसीईआरटी का, तो उसमें आप देख सकते हो the fundamental unit of life, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेल बोलते हैं। तो देखो क्या होता है cell. Do you know that all living beings are made of very minute, ठीक है, माइन्यूट स्ट्रक्चर्स कॉल्ड सेल्स, ठीक है। तो क्या आप जानते हो कि जितने भी जीव जंतु हैं वो किससे बने हुए हैं, बहुत ही छोटी माइन्यूट स्ट्रक्चर, बहुत ही छोटी संरचनात्मक इकाई से बने हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेल बोलते हैं। These cells are so minute, यानी कि ये जो सेल है वो इतने छोटे हैं, ठीक है, माइन्यूट मतलब छोटे, that we can not see them, कि हम इनको देख नहीं सकते विद our eyes, मतलब कि जैसे तुम अब अपनी स्क्रीन को देख रहे हो फ़ोन की, इस तरीके से नहीं देख सकते। Except a few like eggs, लेकिन कुछ ऐसी भी हैं सेल्स जिनको हम देख सकते हैं, जैसे कि अंडे तुम देख सकते हो एग्स को, ठीक है। The biggest cell is an ostrich egg, ठीक है। अब सबसे बड़ा जो अंडा है वो कौन सा है, ओस्ट्रिच का है। तो ये सबसे बड़ा क्या हो गया, सेल हो गया। तो सबसे बड़ा सेल कौन सा है, ओस्ट्रिच। बाकी सेल्स सब छोटे होते हैं जिनको हम देख भी नहीं सकते नॉर्मल आइज से, ठीक है। And smallest cell is a bacteria. जो सबसे छोटे वाला सेल होता है वो क्या होता है, बैक्टीरिया का होता है। जैसे तुम अपनी कर्ड के अंदर, दही के अंदर देखोगे तो छोटे छोटे क्या होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं जो तुम नहीं देख सकते, लेकिन अगर तुम उसको किससे देखोगे, सूक्ष्मदर्शी से देखोगे, ठीक है, माइक्रोस्कोप की हेल्प से देखोगे तो तुम्हें वो दिखाई देंगे। तो सबसे छोटी बैक्टीरिया और सबसे बड़ा सेल क्या होता है, ओस्ट्रिच एग, ठीक है। अब cells are structure and functional unit of life. अब सेल क्या है, हमने अभी पढ़ा, कोई भी कार्य जो करते हैं जीव जंतु या लिविंग बीइंग, वो किसकी हेल्प से करते हैं, सेल्स की हेल्प से करते हैं। और उनका निर्माण भी किससे हुआ है, उनका जो मतलब कि एक तरीके से जैसे ये घर है, घर कैसे बनता है बेटा, ईंटों से मिलकर बना है, बहुत सारी ईंटें लगी हुई हैं, तो एक पूरा क्या बनेगा, एक भवन बन जाएगा, घर बन जाएगा, हाउस बन जाएगा। इसी तरीके से किसी भी जीव, जीव का शरीर, ठीक है, किसी भी लिविंग बीइंग का शरीर किससे मिलकर बना है, छोटी-छोटी कोशिकाओं से मिलकर बना है, ठीक है। तो इसीलिए हम क्या कहेंगे, जो सेल्स हैं छोटे-छोटे सेल से मिलकर बना है, इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, सेल्स क्या है, स्ट्रक्चरल यानी कि बनाने में मदद करते हैं, और फंक्शनल यानी कि कार्य करने में मदद करते हैं। तो cells are structural and functional unit of life, ठीक है।
They are just like bricks are assembled to make a building. ये बिल्कुल ऐसे हैं जैसे कि कोई हम क्या करते हैं, ईंटों को एक के ऊपर एक रख के एक भवन का निर्माण करते हैं। इसी तरीके से देखो ये क्या है, एक अनियन का छिलका है, प्याज का छिलका है, ठीक है, जिसके अंदर ये कोशिकाएँ हैं, सेल्स हैं, जिससे मिलकर ये ऐसे जैसे ईंटें रखी है ना एक दूसरे के ऊपर, ऐसे ही ये सेल्स रखे हुए हैं एक दूसरे के ऊपर और उस छिलके का निर्माण किया है उन्होंने, ठीक है। अब ये हमने पढ़ लिया सेल क्या है, क्या करते हैं। अब इसकी खोज किसने की, डिस्कवर किसने किया? Cells were at first discovered by Robert Hooke in 1665। 1665 में रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले डिस्कवर किया सेल्स को। When he found very teeny structures, thin slice of dead cork under the magnifying device. उसने क्या किया, एक मैग्नीफाइंग डिवाइस के नीचे क्या रख के देखा, जैसे ये पेड़ है, ठीक है, इस पेड़ का जो बाहरी वाला हिस्सा होता है, एक छिलके जिसको हम छाल बोल देते हैं, उसको यहाँ पर इस सूक्ष्मदर्शी के नीचे रख के देखा तो उसे क्या है, छोटे-छोटे से स्ट्रक्चर दिखाई दिए एक जैसे, जिसको उसने किसका नाम दिया, सेल्स का नाम दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, the organism which are made of a single cell are called unicellular organism. जो ऑर्गेनिज्म क्या है बेटा, बने हुए हैं छोटे-छोटे सेल से मिलकर, सिर्फ एक ही, ठीक है, एक सिंगल सेल से मिलकर बने, उसको यूनिसेल्यूलर सेल बोलते हैं। और जो क्या है, जैसे कि अमीबा और पैरामीशियम। और जो ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म मतलब जीव जंतु, किससे, made up of many cells, एक से अधिक सेल से मिलकर बने हुए हैं, उनको बोलते हैं मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म, जैसे कि रैट, मैन, चूहा, पेड़, ये सब। There are many kinds of cells found in a multi cellular organism. अब क्या है बेटा, बहुत सारे क्या हैं, सेल्स होते हैं किसके अंदर, जो मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, इनके अंदर क्या अलग-अलग तरीके के, एक ही प्रकार के नहीं, अलग-अलग प्रकार के क्या होते हैं, सेल्स होते हैं, जैसे कि xylem, phloem, blood, nerve cell etcetera. यहाँ पे देखो ये क्या है, सिंगल सेल के एनिमल्स हैं, ऑर्गेनिज्म है, तो इनको हम क्या बोलेंगे, यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म। यूनी मतलब सिंगल, यूनी मतलब सिंगल और सेल्यूलर मतलब सेल, ऑर्गेनिज्म मतलब जीव। तो अमीबा, पैरा, अमीबा, पैरामीशियम और यूग्लीना, ये सिर्फ एक ही सेल से बने हुए हैं, ये पूरा एक सेल है, ठीक है, पूरा का पूरा एक सेल है ये। अब तुम ऐसे समझो कि कोई किराए पर रह रहा है और कोई अपने घर में रह रहा है, एक घर के अंदर कितने, 10-12 या 4-5 कमरे भी हो सकते हैं, और एक कमरे के अंदर एक कमरा ही हो सकता है जो किराए पे रह रहा होगा। तो वो क्या करेगा, अपना खाना बनाना, पढ़ना, सोना, खेलना सब उसी कमरे में करेगा, ठीक है। तो इसको हम एक तरीके से कह सकते हैं यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म। और जिसके पास कई सारे कमरे, वो क्या करेगा, उसके लिए खाने के लिए अलग किचन होगी, सोने के लिए अलग बेडरूम होगा, और खेलने के लिए अलग प्लेइंग रूम होगा, गेस्ट के लिए अलग ड्राइंग रूम होगा। ऐसे ही क्या है, उसके लिए अलग-अलग रूम होंगे। तो अलग-अलग सेल से मिलकर बना हुआ है ये, ऐसे समझ सकते हो। और हर सेल का कार्य भी क्या है, अलग-अलग है, ठीक है।
अब नेक्स्ट क्या है, देखो यहाँ पर दिखाए गए हैं मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो कई प्रकार के, देखो ये सारे उस मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्या पाए जाते हैं, सेल्स पाए जाते हैं। जैसे ये हमारे मस्तिष्क यानी कि माइंड का निर्माण करता है, ठीक है, ये हमारे ब्लड का निर्माण करता है, ये हमारी हड्डियों का निर्माण करता है, ये हमारी मांसपेशियों का निर्माण करता है, मसल्स का, और ये हमारी स्किन का निर्माण करता है, ठीक है। तो ये सारे अलग-अलग क्या कर रहे हैं, हमारे अलग-अलग बॉडी पार्ट्स को क्या कर रहे हैं, बना रहे हैं। तो different organs are made up of, यानी कि जो हमारे अलग-अलग अंग हैं उनको क्या है, वो made up of different types of cell, अलग-अलग तरीके के सेल से मिलकर बने हैं। Each cell is made up of very minute components called cell organelles. अब क्या है, प्रत्येक, देखो ये, ये क्या है, सिंगल है, इन सबको मिलाने से क्या हुआ, हमारे पूरी बॉडी बनी है, लेकिन ये तो एक प्रकार का सिंगल टाइप का सेल है ना, तो इस सिंगल टाइप के, ये सारे सिंगल टाइप के सेल जो हैं, each cell made up of very minute component called cell organelle. जैसे कि अभी हमने कहा था ये क्या है, यूनिसेल्यूलर है, ठीक है। ये एक कमरा है, इसमें क्या है, तुम ऐसा तो है नहीं कि यहीं पर ही खाना बना रहे हो, यहीं पर ही सो रहे हो, यहीं, यहीं पर ही सब कुछ कर रहे हो। तो क्या है, इस साइड पर तुम खाना बना रहे हो, इस हिस्से में, इस साइड पर तुम पढ़ रहे हो, इस साइड पर खेल रहे हो, तो अलग-अलग जगह पर तुम अलग-अलग कार्य करोगे, बेशक से वो क्या है एक ही कमरा हो, ठीक है। तो ऐसे ही एक प्रत्येक सेल के अंदर क्या होगा, कुछ अंग होंगे जिनको हम क्या बोलते हैं, सेल ऑर्गेनेले, जो अलग-अलग कार्य करेंगे। अब ये क्या है, तुम्हारी एक मान लो सेल है, इसके अंदर कौन-कौन से अंग होंगे, ये केंद्रक, ठीक है, न्यूक्लियस होता है इसके अंदर, और एक सेल मेम्ब्रेन जो इसके चारों तरफ की आउटर लाइन है, इसको हम सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं। ये जो बीच का पार्ट है इसको हम क्या बोलते हैं, साइटोप्लाज्म, ठीक है, ये द्रव होता है, लिक्विड, और कुछ वोक्यूल्स भी होते हैं, ठीक है, और भी कई सारे पार्ट होते हैं, धीरे धीरे आप पढ़ोगे। Cell organelles perform different function in a cell. तो ये जो डिफरेंट डिफरेंट सेल ऑर्गेनेलीज होते हैं ये क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फंक्शंस को करते हैं या परफॉर्म करते हैं, ठीक है। ये पूरा तुम्हारा सेल था। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। ये हमारे क्या है, ह्यूमन चीक सेल, ठीक है। तो ये क्या है, जो मनुष्य के जो ये चीक होते हैं जिसको गाल बोलते हैं, उसके अंदर जो ये पाए जाते हैं वो सेल हैं ये। What are the cells, where are they found, ठीक है। तो सेल्स क्या हैं और ये कहाँ पाए जाते हैं, तो देखो हमने अभी पढ़ा था क्या है cell. Cells are structural and functional unit of life, ठीक है। और ये लिखोगे दे, यहाँ पे लिख सकते हो ऑल, यहाँ से लिख दो all living beings are made up of very minute structures called cell, ठीक है। ये दोनों लाइन लिख दोगे, फर्स्ट इसको लिखोगे, सेकंड इसको लिखोगे। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है, what are the unicellular multicellular organism, write any two differences. तो यूनिसेल्यूलर कहाँ पर है, the organism which are made up of single cell called unicellular organism, example ये लिख दोगे। दूसरा point, the organism which are made up of cells many cells, ये मल्टीसेल्यूलर, और एग्जाम्पल यहाँ ये लिख दोगे आप दूसरे में, यहाँ से लेकर यहाँ तक का, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है, name biggest cell in world and it is is it visible. तो आप क्या करोगे, हमने अभी पढ़ा बिगेस्ट सेल कौन सा था, तो आप यहाँ से लिखोगे the biggest cell is an ostrich egg, इतना लिख के और ये लिखोगे येस इट इज़ विजिबल, ठीक है, ये लाइन लिख दोगे कि हाँ ये दिखाई देता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who discovered cells and when, किसने डिस्कवर किया और कब किया, तो लिखोगे cells were at first discovered by Robert Hooke in 1665। तो ये आपका फोर्थ का आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ बेटा ये आपको पूरी वर्कशीट अच्छे से समझ आई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.